Hello friends, welcome to smart Naukri channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके BMC wardboy की भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, BMC wardboy का भर्ती का जो आपका फॉर्म आया था सत्रह अप्रैल, जिसका लास्ट डेट था, सभी लोगों ने इस फॉर्म को भरा। काफ़ी जो है लोगों ने दिलचस्पी दिखाई। लगभग एक लाख से ज़्यादा, जी हाँ दोस्तों, जो अपडेट आ रही है कि लगभग एक लाख से ज़्यादा जो है ईमेल के थ्रू जो है एप्लीकेशन आए हैं बीएमसी के पास। और आप सभी लोग समझ सकते हैं कि एक लाख लोग अगर ईमेल करते हैं तो उस ईमेल को पढ़ने के लिए और सभी डॉक्यूमेंट्स को देखने के लिए काफ़ी टाइम जाएगा। जी हाँ दोस्तों, एक लाख आप ईमेल एक दिन में नहीं पढ़ सकते, जबकि ऐसे टाइम पे जो है बीएमसी के पास स्टाफ की कमी है। और तो इसमें जो है लगभग एक हफ्ते का समय जो है जा सकता है, एक हफ्ता या दस दिन। जी हाँ दोस्तों, मिनिमम सेवन से टेन डेज़ आपका जो है टोटल जा सकता है। अब ये सात से दस दिन के बाद जो है आपका ये ईमेल पढ़ा जाएगा। अब इस ईमेल को पढ़ने के बाद ये डिसाइड होगा कितने बच्चों को जो है लिया जाएगा, कितने लोगों का फॉर्म जो है गलत होगा उसे रिजेक्ट किया जाएगा, जिनका फॉर्म सही होगा उन्हें जो है सेलेक्ट किया जाएगा। अब इनकी एक लिस्ट बनेगी। अब इस लिस्ट में क्या है, सबका पहले मार्क्स देखा जाएगा, क्योंकि आपने जो है आपके मार्क्स जो है उस फॉर्म में मेंशन किए थे वहाँ पे टेंथ के स्कोरिंग में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे दो चीज़ें हैं जो इंपॉर्टेंट रोल निभाएगी। सबसे पहली चीज़ ये कि आपको टेंथ क्लास में टेंथ क्लास में कितने परसेंटेज मिले थे। दूसरी, मराठी सब्जेक्ट में आपके कितने परसेंटेज हैं, यानी हंड्रेड में से आउट ऑफ आपने कितना पाया था मराठी सब्जेक्ट में। ये दो चीज़ आपकी जो है इंपॉर्टेंट जो है इसमें रोल निभाने वाली है, क्योंकि इन्हीं दोनों के बेस पे ही आपको जो है जॉब मिलने वाली है और कोई बेस नहीं है आपका। तो बीएमसी का ये जो नौकरी है आपको बहुत ही अच्छी नौकरी है, क्योंकि बीएमसी अपने आप में सबसे बेस्ट है, क्योंकि बीएमसी में जॉब करना जो है सभी की जो है ख्वाहिश होती है और सभी लोग जो है चाहते हैं कि इसके जो है कैसे कैसे इससे जुड़ा जाए। तो कोरोना के अपडेट की वजह से, जी हाँ तो कोरोना की वजह से जो है इसमें भर्ती निकली और काफ़ी लोग ने, जी हाँ दोस्तों, ऐसे टाइम पे जब सारी दुकानें बंद है, सब कुछ क्लोज है, उसके बावजूद लोगों ने जो है जेरोक्स निकाला, प्रिंट आउट निकाला, उसके बाद उसको भरा और एक लाख से भी ज़्यादा, जी हाँ दोस्तों, जहाँ अपडेट है एक लाख से के आसपास में जो है टोटल बच्चों ने जो है इसे मेल किया। अब बात करेंगे हम कितने परसेंटेज में आप जो है अपनी होप रख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मतलब आपके मन में ये भी डाउट होगा कि जब एक लाख लोग हैं जबकि वैकेंसी सिर्फ सौ प्लस है। जी हाँ दोस्तों, अब सौ लोग वैकेंसी है और एक लाख लोगों ने फॉर्म भर दिया है, तो अब कितने ज़्यादा जो है परसेंटेज वालों को जो है चांस मिलेगा। सबसे पहली चीज़ मैं आपको कुछ बता दूं, बेसिक चीज़ें हैं। जैसे कि सबसे पहली चीज़ ये, wardboy की जॉब के लिए ज़्यादा जो है हाई क्वालिफाई वाले जिनके मार्क्स होते हैं वो बच्चे लोग जो है इस फॉर्म को नहीं भरे हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं इस हिसाब से बता दूँ, यानी कि जिनके परसेंटेज जैसे सेवेंटी सिक्स के ऊपर है, अब एटी फाइव से, ये सारे परसेंटेज जो होते हैं ये बहुत हाई क्वालिटी यानी डिस्टिंक्शन वाले। मैंने सेवेंटी सिक्स इसलिए कहा क्योंकि सेवेंटी फाइव पे आपको डिस्टिंक्शन मिल जाता है। तो ये डिस्टिंक्शन वाले जो बच्चे होते हैं ये सोचते हैं कि इन्हें जो है अच्छी जॉब मिलेगी, अच्छे सरकारी जॉब करेंगे, एग्जाम्स क्रैक कर सकते हैं, यानी ये स्कॉलर्स के लेवल में आते हैं। तो ये बच्चे क्या करते हैं, ये wardboy वगैरह फॉर्म नहीं भरते, मोस्टली भरते होंगे अलग बात है, किसी की मजबूरी हो तो अलग चीज़ है, लेकिन मोस्टली मैं जो आपको बता रहा हूँ एक मैथमेटिकल जो रीज़न से, तो इतने परसेंटेज वाले बच्चे इस फॉर्म को नहीं भरते। तो बात करें अब इनसे नीचे वाले ही सारे बच्चे होंगे, तो यानी कि अगर आपके नंबर, जी हाँ दोस्तों, कम से कम साठ परसेंट के ऊपर हैं, जी हाँ, अगर साठ परसेंट के ऊपर आप हैं तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी होप रहेगी। यानी कि साठ प्रतिशत के साथ आपने फॉर्म भरा है कि आपके दसवीं में साठ परसेंट जो है मार्क्स आए हैं आपको, तो जो है आपको काफ़ी अच्छे चांसेस हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें तो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा चांसेस आपको है नौकरी मिलने के, क्योंकि साठ परसेंट वाले भी ज़्यादा बच्चे इसमें नहीं हैं। लेकिन ये एक फिगर है, एक नंबर है। तो यहाँ पे आपको जो मैं आपको एक नंबर बता देता हूँ कैटेगरी वाइज। जी हाँ, अगर आपने ओपन में फॉर्म भरा है यानी जनरल कैटेगरी में, तो यहाँ पे आपको कम से कम साठ से लेके पैंसठ, जी हाँ दोस्तों, अगर पैंसठ परसेंट नंबर है आपका तो यहाँ पे आपको अच्छे खासे चांसेस हैं। बात करें ओबीसी की, ओबीसी ने अगर आपने फॉर्म भरा है तो कम से कम आपको सिक्सटी थ्री परसेंट के मार्क्स होने चाहिए। बात करें एससी और एसटी, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे सिक्सटी टू परसेंट के आसपास, यहाँ पे भी सिक्सटी टू के आसपास में ही जो है नंबर रह गए। तो ये आपके परसेंटेज हैं। इतने नंबर्स अगर आपके हैं तो आप जो है होप रख सकते हैं कि आपको जो है चांस है बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, क्योंकि सौ लोगों की वैकेंसी है तो कम से कम डेढ़ सौ या दो सौ लोगों को जो है बुलाया जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। काफ़ी लोगों के जो है डॉक्यूमेंट्स में भी मिस्टेक्स होता है और वो उसके बाद जो है आपका फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बीएमसी से रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको मिलेगी पूरी जो है जानकारी शत प्रतिशत सही। जी हाँ दोस्तों, thank you so much. Video को शेयर जरूर कीजिएगा ताकि सभी बच्चों के पास ये वीडियो पहुंचे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा दोस्तों। Thank you so much.